हेलो एवरीवन, बीएड योग्यता के आधार पर प्राइमरी टीचर बने 341 शिक्षकों की नियुक्तियों को रद्द करने पर रोक लगा दी गई है। कोर्ट में मामले को चुनौती देने के बाद लोक शिक्षण संचालय ने आदेश को अपने बदल दिया है। बड़ी खबर यह है कि बहुत सारी बीएड की सीटें भी खाली रह गई हैं। सात राउंड काउंसलिंग चलने के बाद भी बीएड की सीटें खाली हैं। और न्यूज़ देखते हैं हम, पद नहीं बढ़ाए तो जीवन में अंधकार भर जाएगा। वर्ग एक में आपको पता है कि बहुत सारे पद खाली हैं, लगभग चौंतीस हज़ार सात सौ नवासी पद खाली हैं, लेकिन बहुत कम ही पदों पर नियुक्तियां की जा रही हैं। बैकलॉग के पद ऑलरेडी खाली हैं, उसे भी नहीं भरा जा रहा है। विद्यार्थियों से टॉयलेट साफ करा रहे शिक्षक का फोटो वायरल हुआ। देखिए बहुत ही गलत है। गवर्नमेंट इतना पैसा कर, खर्च करती है, लेकिन जो स्कूल के प्रिंसिपल हैं, जो स्टाफ हैं, वह पैसे को बचाने के लिए बच्चों से जो है मनमर्जी काम कराते हैं, मनमर्जी स्कूल में आते हैं। और ऐसी चीज़ें अगर करेंगे तो बच्चों का मानसिक विकास कैसा होगा आप खुद सोच सकते हैं। इन टीचरों को तो सीधा सस्पेंड करना चाहिए। अतिथि शिक्षकों के लिए चॉइस फिलिंग शुरू हो चुकी है और ये 9 सितंबर की जगह 12 सितंबर आज तक डेट बढ़ा दी गई है। अशोकनगर जिले के प्राइमरी के 79 शिक्षकों को बड़ी राहत, नौकरी से हटाने के आदेश पर रोक लगा दिया गया है, क्योंकि ये सभी के पास बीएड की डिग्री थी और प्राइमरी के लिए डीएलएड होना चाहिए, तो अभी रोक लगी गई है। बीएड तिगुने आवेदन आए फिर भी पसंद का कॉलेज ना मिलने के कारण 2000 से ज़्यादा सीटें जो हैं खा, खाली रह गई हैं। सात राउंड की काउंसलिंग हुई तो काउंसलिंग में लोग जो है परसेंट के हिसाब से अलॉट कर दिया जाता है, लेकिन वह फिर कॉलेज में नहीं जाते, जिसके कारण ये सीटें जो है ना वो खाली रह गई हैं। शिक्षकों की कमी को दूर करने के लिए काउंसलिंग चल रही है, खासकर सीएम राइजिंग, उत्कृष्ट और मॉडल स्कूलों पे शिक्षकों की बहुत ज़्यादा कमी है यहाँ पे। सरकारी स्कूलों में शाला विकल्प चयन की कार्यवाही चौदह तक होगी। चौदह तक होगी अतिथि शिक्षकों की भर्ती। अभी ये लेटेस्ट है, चौदह सितंबर तक अतिथि शिक्षकों को आवश्यकता अनुसार भर्ती किया जाएगा। सरकार पर शिक्षक वर्ग एक के पद बढ़ाने का दबाव बना रहे हैं लोग, बिल्कुल इसे बढ़ाना चाहिए। एमपी नगर के 25 कोचिंग संस्थानों में सिर्फ चार ने बेसमेंट में शुरू की पार्किंग, बाकी सभी लोग जो हैं क्या कर रहे हैं वहाँ पे क्लासेस लगा रहे हैं। राजस्व महाभियान की पोल खोल रहे आंकड़े, आवेदन आए इक्कीस लाख छब्बीस हज़ार और शासन ने कर दिया अस्सी लाख का निराकरण। आप सोच सकते हैं उतने आवेदन नहीं मिले फिर भी निराकरण कर रहे हैं। कड़ी मेहनत करने से ही संतुष्टि प्राप्त होती है। चलिए अच्छी बात है ये। खुद को दोहराने से कभी बात नहीं बन सकती, माहौल के अनुसार आपको ढलते रहना चाहिए। ये विराट कोहली के बारे में है, उनसे इंटरव्यू वगैरह लिया गया है, तब उन्होंने ये चीज़ें कही। तो चलिए ठीक है, एजुकेशन से संबंधित न्यूज़ यही है। इसी तरह की न्यूज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye.